To all. Guys, today I have to again come in front of you with a new grammar topic and the today's topic is adverb, जिसको आप हिंदी में क्रिया विशेषण कहते हैं। आज मैं आपको एडवर्ब किसे कहते हैं, उसका यूज़ कैसे आप करते हो, ये सारी चीज़ें आपको मैं आज क्लियर अप करने वाली हूँ। आज एडवर्ब का पूरा कॉन्सेप्ट हम समझेंगे। Firstly I am going to tell you about what is adverb, यानी कि क्रिया विशेषण क्या है। To be very clear, adverb tell us more about verb, यानी कि एडवर्ब जो होता है वो वर्ब की विशेषता बताता है। Okay, and adverb is the word that define a verb. इसमें मेनली कहाँ, कैसे, कब, यानी how, where, when, ये सारी चीज़ें बताई जाती हैं। ओके, लाइक जैसे if I am talking about some verb and some how to change verb from adverb. So look at this, this is verb. Eat, walk, speak, sing, these are the verb you know very well. Eat है, ईट मीन्स खाना। अब या तो वो स्लोली खाएगा या तो वो फास्ट खाएगा। ओके, तो खाने की विशेषता कैसी है कि वो धीमे खा रहा है, तो ये एडवर्ब है। नेक्स्ट इज वॉक, मीन्स चलना। अब वो कैसे चलता है, क्विकली चलता है या स्लोली चलता है। So these are the adverb, कि वो वर्ब की विशेषता बता रहे हैं, लाइक वो कैसे चल रहा है। The next one is speak. Speak means बोलना, and how to speak, like loudly और पोलाइटली। ओके, लाउडली चलता है या वो लाउडली बोलता है या वो पोलाइटली बोलता है। सिर्फ टू वे होते हैं बोलने के। सो, बोलने की विशेषता कैसी है, वो तेज़ है या वो धीमे बोल रहा है। सिंग स्वीटली, यानी गाना वो कैसे गा रहा है, मीठा गाता है। So this is the concept. If I am talking about example, so how did the children play? The childrens played happily. Listen to very carefully. The childrens played happily means जो बच्चे हैं वो खुशी से खेल रहे हैं। प्लेड वर्ब, वर्ब है, जो प्लेड का वर्ड है वो वर्ब है, एंड हैप्पीली एडवर्ब है, वो खेल रहे हैं खुशी से। खेलने की विशेषता क्या है, खुश खुश होके खेल रहे हैं, तो वो एडवर्ब है।
Children का एडवर्ब हैप्पीली नहीं है, टू बी वेरी क्लियर। क्यों? क्योंकि चिल्ड्रंस एक नाउन है और नाउन के लिए हमेशा एडजेक्टिव का यूज़ करते हैं, एडवर्ब का नहीं। एडवर्ब का यूज़ वर्ब के लिए किया जाता है क्योंकि वो वर्ब की विशेषता बताते हैं। One more example, how does she sing, वो कैसे गाती है। She sang sweetly, यानी वो बहुत मीठा गाती है। सैंग वर्ब हो गया हमारा, स्वीटली क्योंकि वो मीठा गा रही है, वर्ब की विशेषता बता रही है, तो ये हमारा एडवर्ब हो गया। एंड she, she noun है, तो इसके साथ हम हमेशा एडजेक्टिव लगाते हैं। So this is the concept of adverb. I hope you are getting my point. आपको एडवर्ब बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अ, इसको एक बार से और हम जल्दी से क्विक रिवीजन कर लेते हैं। Adverb tell us more about verb, means adverb जो है वो वर्ब की विशेषता बताता है, वर्ब के बारे में बताता है। और बेसिकली हम तीन चीज़ों को ज़्यादा क्लियर अप करते हैं, लाइक how, where, when, यानी कि कहाँ, कैसे और कब। तीन चीज़ों के थ्रू ही हम एडवर्ब की पहचान कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि कहाँ, कैसे, कब जो है वो वर्ब के लिए की विशेषता के लिए ही यूज़ होता है, ठीक है। और मेनली जो एडवर्ब होते हैं वो वर्ब के साथ एल वाई मिलके एडवर्ब बनाते हैं। लाइक ईट, तो ईट की विशेषता कैसी होती है, मैंने आपको पहले ही बताया था कि वो बहुत धीमे खाता है, तो धीमा जो है वो खाने की विशेषता है, तो स्लोली, ओनली स्लो नहीं लिखते हैं हम, स्लोली लिखते हैं एल वाई, क्योंकि एल वाई ही हम एड ऑन करेंगे और क्योंकि जो स्लो है वो एडजेक्टिव है, एल वाई ऐड करने पे वो एडवर्ब हो जाता है। क्लियर? सो इसके अलावा मैं आपके लिए कुछ वर्कशीट्स भी लाई हूँ, exercises. Just look at this. The first exercise is read each adjective and write L Y to form the adverb. Slow adjective है जो कि नाउन के साथ यूज़ होता है, बट अगर हम इसमें एल वाई लगा देंगे तो वो एडवर्ब हो जाएगा, वो वर्ब की विशेषता बताएगा। ओके, सो ऐसे हम करते हैं, neat plus L Y means neatly, sad plus L Y यानी कि sadly, soft L Y softly, Okay, loud, L Y, loudly. And care और L Y, carefully, double L Y. So the first exercise should be done. After that, now move it to next exercise, and this exercise is also related on adverbs. Just look at this. Choose an adverb to complete each sentence. Okay, यहाँ इन्होंने एडवर्ब दे रखा है, करेक्ट एडवर्ब आपको आइडेंटिफाई करके फिल करना है जो ब्लैंक पड़ा हुआ है। My mother drives very careful या carefully? Yes, carefully, because careful is a is an adjective. Okay, the next is our English teacher speaks very slowly. हम स्लो नहीं लिखेंगे क्योंकि स्लो एडजेक्टिव है, नाउन के साथ यूज़ होगा। हम स्लोली लिखेंगे जो कि वर्ब के साथ यूज़ होगा। The old man slept peacefully. I am doing this sums very quickly, यानी मैं बहुत तेज़ी से मैथ्स के सम्स कर रहा हूँ। The fox ate the piece of cheese greedily. Don't use greed, you can write greedily. Boys, the boys sat quietly in the classroom. Classroom में बहुत शांति से बैठे हैं, quietly. Okay, after that look at this next exercise, and this exercise is also very easy for you क्योंकि अब आप कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। इसमें इन्होंने एडजेक्टिव दिया है, हमें इसको कन्वर्ट करना है एडवर्ब में, like easy, so easily, I L Y हम ऐड कर देंगे। एंग्री, एंग्रीली, मैरी, मैरीली, यानी खुशी से, I L Y. Greedy, greedy adjective है, इसको हम कन्वर्ट करेंगे तो I L Y लगा देंगे। And craftily, I L Y. Okay, this exercise is also done. Now just look at this one more exercise. Complete the sentences with the correct adverb from the box below. यहाँ पे इन्होंने एक सेंटेंस दिया हुआ है, आपको उसके आगे एडवर्ब यूज करना है। Okay, the bird is singing, yes, sweetly.
वो गाना बहुत मीठा गाती है। The childrens are playing happily, वो खुशी से खेल रहे हैं तो हम हैप्पीली लगाएँगे। The cat is sleeping peacefully, यानी कि वो शांति से सो रही है। The baby is crying loudly, बच्चे ज़ोर से चिल्लाते हैं ना, so loudly. Sam is driving carefully, वो बहुत ध्यान से गाड़ी चला रहा है। The girl is writing neatly, यानी वो बहुत साफ और अच्छा लिख रही है। The grandmother is walking slowly, बहुत धीमे चल रही हैं। The deer is running swiftly, मतलब बहुत तेज़ी से वो दौड़ रही है। So these are the concept of adverb, मैंने आपको ऑलरेडी बताया। So I hope concept is clear in your mind. So learn it very carefully and do these exercises in your book also. So tomorrow I will come with a new topic. Till then, have a nice day.